Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम क्लाउड्स के बारे में पढ़ेंगे। टू बी मोर प्रिसाइज, हम types of clouds के बारे में पढ़ेंगे। यह जो टॉपिक है ये बहुत सिग्निफिकेंट है, खास करके वो स्टूडेंट्स जो सारे कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं। आपको अच्छे से समझना है क्योंकि आप देखेंगे बहुत सारे एग्जाम्स में क्लाउड से रिलेटेड, क्लाउड्स के फॉर्मेशन, क्लाउड्स के टाइप्स पे क्वेश्चन आ जाते हैं। तो हम आपको एक पर्सपेक्टिव देंगे, ठीक है, एक्स्ट्रा डिटेल्स भी बताएंगे और इस टॉपिक को आपको अच्छे से समझना है। जो class 11th में है आपको तो पढ़ना ही है, आपके एग्जाम में आने वाला है। फाइन। तो देखो क्लाउड्स जो है, तो क्लाउड्स के टाइप्स को अगर हम पढ़ते हैं ना, तो क्लाउड्स के टाइप्स में तो हमने कह दिया सिरस है, क्यूमुलस है, स्ट्रेटस है, निम्बस है, खत्म हो गया क्या यहाँ पे? नहीं, टाइप तो पता चल गया, लेकिन इनमें डिफरेंशिएशन क्या है, कैसे सिरस और क्यूमुलस एक दूसरे से अलग है, ठीक है, सिरस कौन से क्लाउड्स होते हैं और आप क्यूमुलस किन क्लाउड्स को कहेंगे। तो वो जो सारी चीजें हैं, जो सारे डाउट्स हैं आपके मन में, इस वीडियो के एंड तक सारा सब कुछ क्या होने वाला है, क्लियर होने वाला है। तो चलो क्लाउड्स के बारे में पढ़ते हैं। और जब हम क्लाउड्स की बात करते हैं तो सबसे पहला सवाल ये आता है कि आखिर बादल होते क्या हैं, आप डिफाइन कैसे करोगे? दिख रहे हैं बादल हमें, हम बचपन से देखते आए हैं, ठीक है। और क्लाउड्स मुझे पर्सनली ऐसा लगता है बहुत फैसिनेटिंग टॉपिक रहा है हमेशा बचपन से ही। हम देखते थे बादलों में कभी हाथी ढूंढ रहे हैं, कभी घोड़ा ढूंढ रहे हैं, ठीक है। तो आखिर क्लाउड्स को आप समझते हैं class 11th में कि है क्या चीज। तो cloud is a mass of minute water droplets और टाइनी क्रिस्टल्स ऑफ आइस, ठीक है। अभी आप लोगों के मन में आया होगा कि आइस कहां से आ गया बादलों में, क्लियर करेंगे उसको भी। Formed by the condensation of the water vapor in free air at uh, in free air at considerable elevation, ठीक है। तो यहां पर जैसे कीवर्ड्स हैं कुछ कुछ, वाटर वेपर हो गया, कंसिडरेबल एलिवेशन हो गया, ये आपको डेफिनेशन एग्जैक्ट जो है तो कंसेप्ट समझाती है। क्लाउड्स क्या है? क्लाउड्स uh, जो है तो cloud is a mass of minute minute water droplets. Water droplets आपने देखा होगा बा, बादल जो होते हैं, बादल ही बारिश करवाते हैं, ठीक है। तो बादल बारिश करवा रहे हैं तो कोई नल थोड़ी ना उनके पास में, वो बादल के अंदर बारिश करवाने के लिए पानी कहां से आता है? तो जो वाटर वेपर होती है, वो वाटर वेपर जब एक सर्टेन एलिवेशन पे जाके, सर्टेन एल्टीट्यूड पे जाके क्या होने लगती है, कंडेंस होने लगती है। कंडेंसेशन वगैरह इसीलिए सब कुछ chapter के स्टार्टिंग में ही पढ़ लिया आपने। और ये क्लाउड्स कहाँ है? एटमॉस्फेयर के अंदर ही है ना, तो water in the atmosphere, तो water in the atmosphere is found in the form of clouds also, ठीक है। जो बादल होते हैं, बादलों में पानी है और पानी से ही क्या है निकल के आ रहा है, बारिश, और बारिश से जो हम पानी पी रहे हैं वो पानी, ठीक है। तो क्या है, cloud is a mass of minute water droplet. तो माइन्यूट छोटी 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 वाटर ड्रॉपलेट का एक पूरा का पूरा समूह जो आपको एक सर्टेन एलिवेशन पे देखने को मिलता है, एक सर्टेन एलिवेशन पे देखने को मिलता है, वो वाटर वेपर्स जो है सारी कंडेंस होने के बाद में क्लाउड बन जाती है। शब्द रहेगा टाइनी क्रिस्टल्स ऑफ आइस। तो जी हाँ, मैंने आपको क्या बताया था कि वही वाटर वेपर सब्लिमेशन समझाया था। वो वाटर वेपर जब क्या करती है, वो वाटर वेपर जब सीधे लिक्विड ना बनते हुए सॉलिड बन जाती है तो सब्लिमेशन होता है। तो ऐसे ही एक एलिवेशन पे जहां जीरो डिग्री सेल्सियस से क्या होता है, कम टेम्परेचर होता है, वहां पे जो वाटर वेपर है वो किस चीज में कन्वर्ट हो जाएगी, वहां पर उस हाइट पे जाने के बाद में वाटर वेपर जो है तो वो गैशियस फॉर्म से सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी, sublimation, and that process is known as sublimation. So this was the whole story about clouds. I hope आपको डेफिनेशन क्लियर हुई है। देखो मैं टाइम लूंगा लेकिन आपको अच्छे से बताते चलूंगा सारी चीजें कि आखिर क्लाउड्स क्या है। क्लाउड्स की डेफिनेशन क्लियर हुई, आगे बढ़ते हैं। तो as the clouds are formed at some heights over the surface of earth they take various shapes. अब क्या होता है ना कि सरफेस ऑफ अर्थ पे अगर आप जैसे देखोगे तो क्लाउड्स आपको एक किलोमीटर पे भी मिलेंगे, दो किलोमीटर पे भी मिलेंगे, आठ किलोमीटर पे भी मिलेंगे, दस किलोमीटर पे भी मिलेंगे। अलग अलग लेवल पे है तो उनका फॉर्म जो रहता है वो अलग अलग है, फॉर्म अलग अलग है। तो अकॉर्डिंग टू देयर हाइट, मैंने बताया ना, ऊपर जमीन से लगा के ऊपर तक क्लाउड मिलेंगे आपको। फॉग क्या है? फॉग भी एक तरह का क्लाउड है ऑन द सरफेस, एकदम सरफेस पे है, हाथ घुमा दोगे उसके अंदर से। तो क्या है कि according to their height, according to their height expanse, कितना वो अपने आप को स्ट्रेच कर पा रहे हैं, डेंसिटी, ट्रांसपेरेंसी, ओपेकनेस, ठीक है, कुछ क्लाउड जो होते हैं ओपेक होते हैं बहुत ज्यादा, ठीक है, मतलब क्या होता है कि वो सोलर इंसुलेशन को आने नहीं देते। तो हम कभी कभी देखते हैं क्या कि सूरज जो है बादलों के पीछे छुप जाता है, ठीक है, तो वो वो क्लाउड्स क्या रहते हैं, बहुत ज्यादा ओपेक रहते हैं। तो इस तरह से ओपेकनेस, ट्रांसपेरेंसी, इन सारी चीजों के हिसाब से अगर जैसे देखेंगे तो clouds are grouped under four types, चार टाइप है। अब ये जो चार टाइप है तो देखो इनके अलग अलग परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बनेंगे अभी, ठीक है। बाकी आपको ये कहानी ध्यान रखना है कि मेजर फॉर्म जो होते हैं, मेजर क्लाउड जो होते हैं, मेजर टाइप्स ऑफ क्लाउड जो है वो क्या है, चार है, सिरस, क्यूमुलस, स्ट्रेटस और निम्बस, ठीक है। तो सिरस, क्यूमुलस, स्ट्रेटस, निम्बस, ये चार टाइप है। इन चार टाइप को आपको क्या करना है, ध्यान रखना है, रट लेना है, ये चीज ध्यान रखो। अब क्या है, क्वेश्चन इस पे भी बनता है कि सिरस कहां होता है, क्यूमुलस कहां होता है, एक स्टेटमेंट दे देते हैं दो तीन और बोल देते हैं इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सिरस के लिए सही है, क्यूमुलस के लिए सही है, ठीक है। तो मैं बता रहा हूं कि जो कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं आपको ये क्लाउड्स वाले टॉपिक से कैसे क्वेश्चन बन के आ सकते हैं। क्लियर हुआ? चलो सिरस को समझते हैं। देखो तो cirrus clouds are formed at high altitude. सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज हो गई, कैरेक्टरिस्टिक हो गई जिससे आप डिफरेंशिएट कर पाओगे, जिससे आप सिरस क्लाउड्स को पहचान पाओगे, वो क्या है, वो हाई एल्टीट्यूड पे होते हैं, आठ हजार से बारह हजार मीटर ऊपर हो गए, ठीक है, आठ हजार से बारह हजार मीटर मतलब क्या, ये हिमालय से भी ऊपर होते हैं, ठीक है। तो अब जो मैंने आपको बताया था डेफिनेशन में क्या, आ, और टाइनी क्रिस्टल्स ऑफ आइस, तो यहां पे जो सिरस बनेंगे तो अधिकतर वो आइस से ही बने रहते हैं। वाटर वेपर जो रहता है वहां पे क्या हो जाता है, एक तरह से आप देखोगे कंडेंस होने के बाद में वो किस तरह से बन जाता है, कंडेंस होने के बाद में ऐसे क्रिस्टल्स ऑफ आइस में आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। हाई एल्टीट्यूड पे यहाँ पे टेम्परेचर तो जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे रहने वाला है। फिर क्या है, they are they are thin and detached clouds having feathery appearance, they are always white in colour, हमेशा सफेद रहते हैं, एकदम सफेद, ठीक है, निरमा व्हाइट, और उसके साथ साथ में क्या रहते हैं, फेदर लाइक रहते हैं, ऐसा बहुत ज्यादा उनका कह सकते हैं कि ग्रुप नहीं रहता है, स्कैटर्ड रहते हैं, फेदर लाइक रहते हैं, लाइट थिन क्लाउड्स देखने को मिलते हैं। अब देखो विजुअलाइजेशन वाली चीज है, पता नहीं आप कितना ऑब्जर्व करते हो geography को। आपने कभी देखा होगा कि लोग जो माउंटेनियर्स जो रहते हैं, तो अगर कोई एवरेस्ट पे समिट कर रहा है तो हम उसकी फोटो देख के सोचते हैं काश मैं भी एवरेस्ट पे समिट कर पाऊँ, ठीक है। और जब फोटो देख के हम वो करते हैं तो वहाँ पे अब आपको, आपको क्लाउड्स ढूंढना है, आपने जो सिलेबस में पढ़े, तो हम क्या देखते हैं, पूरा नीला आसमान दिखता है वहाँ पे, ठीक है, सफेद जमीन दिखती, नीला आसमान दिखता है, और उस नीले आसमान में आपको इस तरह से बहुत ज्यादा फेद-, बहुत कम मतलब, ठीक है, बहुत कम क्लाउड्स देखने को मिलेंगे, फेदर लाइक क्लाउड्स देखने को मिलेंगे। और ये एग्जाम्पल किसका हो गया, ये सिरस का एग्जाम्पल हो गया। तो ऑब्जर्व करने वाली चीज है, समझ में आया। सिरस क्लाउड्स के बाद में क्या है, क्यूमुलस। अब क्यूमुलस क्लाउड्स को समझते हैं। तो cumulus clouds look like cotton wool, ठीक है। तो जो वुल होता है ना, कॉटन वुल, आपने देखा होगा कि, ए, कभी देखा है कॉटन, वो जो कॉटन बॉल में से कॉटन बॉल निकलती है तो कैसे नीचे से फ्लैट रहता है, ठीक है, और उसके बाद में ऊपर से एक पूरा बबल सा बना हुआ रहता है, क्यूट सा दिखता है जो। तो cumulus clouds look like cotton wool, they are generally formed at the height of 4000 to 7000 metre. तो अब ये क्या है, सिरस सबसे ऊपर हो गया, सिरस से नीचे आपको इस तरह से, ये देखो ये, ठीक है, सिरस से नीचे आपको इस तरह के क्यूमुलस क्लाउड्स देखने को मिलेंगे जो कि which are more और less similar to the cotton wool, ठीक। अब यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग चीज क्या है, they exist in patches and can be seen scattered here and there, they have a flat base. Characteristics ध्यान रखते चलना, एनसीईआरटी से सीधी की सीधी लाइन आती है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अगर आप देखोगे तो मल्टीपल स्टेट पीसीएस, यूपी, यूपीएससी का तो ध्यान नहीं मुझे, बाकी स्टेट पीसीएस वगैरह में कुछ क्वेश्चंस बने हैं सीधे से, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे अगर आप देखोगे तो ये क्या होते हैं, पैचेस में देखने को मिलते हैं। क्यूमुलस क्लाउड जो होते हैं, सबसे पहले तो क्या है, एलिवेशन कम हो गया, सिरस से नीचे हो गया ये 4000 से, अ, 7000 मीटर। फिर उसके बाद में क्या है, ये आपको ऐसे पैचेस में, अ, जैसे ऊन वो जो रुई रहती है ना, तो रुई कैसे एक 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 कॉटन बॉल लगी रहती है, तो वैसे आपको ये भी पैचेस में देखने को मिलेंगे। एक पैच यहाँ देखने को मिल रहा है, एक पैच यहाँ देखने को मिल रहा है। कभी-कभी जब क्लियर स्काई होता है तब हमें सिरस क्लाउड इस तरह से दिखते हैं। अब फिर होता क्या, जब हवाएँ चलती है ना तेज, तब हवाएँ तेज चलती है तो ये क्लाउड इससे टकरा जाएगा, ये क्लाउड इससे टकरा जाएगा, और इस तरह से एक फिर वो बड़ा जब, आ, कह सकते हैं क्यूमुलस का एक बड़ा ग्रुप बनता है, ठीक है, तो ये जो बड़ा ग्रुप बनता है तो वो कभी-कभी बारिश भी करवा देता है, ठीक है। तो एक कैरेक्टरिस्टिक वहाँ पे वो देखने को मिल सकती है आपको, अभी आगे और बताएँगे इसके बारे में। दे हैव फ्लैट बेस, तो फ्लैट बेस रहता है इस तरह से, और ऊपर क्या रहता है, कॉटन वुल की तरह का इनका स्ट्रक्चर रहता है। ये होगा क्यूमुलस, हाइट ध्यान रखना। ये, अ, कह सकते हैं क्यूमुलस क्लाउड जो आपको कहाँ देखने को मिल रहे हैं, 4000 से 7000 मीटर के बीच में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। अब ये देख लो ऊपर क्या है, सिरस क्लाउड्स होगा। ये सिरस क्लाउड्स जो है, तो सिरस क्लाउड्स क्या है, इस तरह से आप जैसे देखेंगे तो ये सिरस क्लाउड सिर्फ फेदर लाइक स्ट्रक्चर में है, थिन होते हैं बहुत ज्यादा। और ये क्या होता है, ये स्कैटर्ड रहते हैं इंडिविजुअल, ऐसे क्यूमुलस क्लाउड्स रहते हैं, ऊन की तरह रहते हैं, अ, रुई की तरह रहते हैं, ठीक है, कॉटन वुल की तरह रहते हैं। फिर आगे अगर जैसे देखोगे तो अगला तीसरा कैटेगरी जो है वो है स्ट्रेटस। तो as their name implies, these are layered clouds covering large portion of portions of the sky.
ठीक है, स्ट्रेटस, तो स्ट्रेटा जो होता है ना लेयर में है, एकदम एक के बाद एक, एक के बाद एक क्या करते चले जा रहे हैं, लेयर्स बनाते चले जा रहे हैं। तो ये इस तरह से आपको, अ, स्ट्रेटा में जमा हुआ मिलेगा, एक के बाद एक लेयर देखने को मिल जाएगी। स्ट्रेटस क्लाउड्स हो गए, ठीक है। As their name implies these are layered clouds covering a large portion of the sky. और जैसे क्यूमुलस में क्या है, वो इंडिविजुअली है, ठीक है, एक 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 क्लाउड देखने को मिलेगा, ये सब कुछ जुड़ा हुआ रहता है। तो लार्ज स्केल पे क्या रहता है, जब बादल आप आंख उठा के देखोगे ऊपर बादल ही बादल है पूरा, ठीक है, तो वो क्या कहलाते हैं, वो स्ट्रेटस क्लाउड्स होते हैं। उस तरह के क्लाउड्स को स्ट्रेटस कहा जाता है। देखो मैंने आपको बताया है कि ये चार टाइप है मेजर, इनका परमुटेशन कॉम्बिनेशन बनते चले जाएगा। अब जब क्या होता है, क्यूमुलस क्लाउड्स जो है, क्यूमुलस क्लाउड जो होते हैं वो सारे एक दूसरे से मिलते चले जाते हैं, मिलते चले जाते हैं, एक स्ट्रेटा बना लेते हैं, पूरा कवर करा लेते हैं, तो वो, वो क्या हो जाएंगे, स्ट्रेटस, स्ट्रेटोक्यूमुलस हो जाएंगे। आगे समझ में, तो ऐसे परमुटेशन कॉम्बिनेशन बन जाएंगे, दो अलग-अलग कैटेगरी के क्लाउड जब मिलते हैं तो। बाकी स्पेसिफिकली देखें तो चार टाइप जो है, तो एक स्ट्रेटस हो गया। These clouds are generally formed either due to the loss of heat और दी, uh, और the mixing of air masses with different temperature. तो अलग-अलग टेम्परेचर पे जब एयर मासेस मिलती है ना, तो अलग-अलग टेम्परेचर की एयर मासेस मिलती है, उनके बीच में मॉइस्चर जो है वो एक्सचेंज होते हैं, कंडेंस होते हैं, और उससे क्या है, इस तरह से स्ट्रेटस क्लाउड्स जो है वो बनते चले जाते हैं। लास्ट कैटेगरी जो है वो क्या है, निम्बस, ठीक है, निम्बस। अब निम्बस क्लाउड जो है, तो निम्बस क्लाउड्स क्या आपको और नीचे देखने को मिलेंगे, पैरेलल रहते हैं स्ट्रेटस क्लाउड के, ठीक। वहां पे क्या होता है, ये मतलब ये जो क्लाउड्स हैं तो ये आपको कहां लोअर स्काई में देखने को मिल जाएंगे, ज्यादा ऊपर नहीं, इनका एलिवेशन ज्यादा ऊपर नहीं होता है, दो, दो हजार, चार हजार के बीच में देखने को मिल जाएंगे। निम्बस क्लाउड्स आर ब्लैक और डार्क ग्रे, और इसी कारण से जैसे हमने देखा ना स्टार्टिंग पॉइंट क्या बताया था मैंने आपको कि ट्रांसपेरेंसी और ओपेकनेस के हिसाब से आप क्लासिफाई करते हो, तो ये जो क्लाउड है हमारे निम्बस, तो निम्बस क्लाउड्स आर ब्लैक और डार्क ग्रे, ठीक है, they form at middle levels और very near to the surface of earth, ठीक है, सरफेस ऑफ अर्थ जो है तो अर्थ सरफेस के पास में आपको देखने को मिलते हैं नीचे। और कभी-कभी तो ऐसा हो जाता है जैसे जब हम हिल स्टेशन पे जाते हैं, कुछ थोड़ा हम ऊपर चले जाएंगे, थोड़ा बादल नीचे आ जाएंगे, तो हम बादलों को क्या कर सकते हैं, छू सकते हैं, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, अब मतलब आप ऐसे मत देखना कि आपको उसी स्ट्रक्चर में जो जमीन से दिखता है बादल वैसे ही वहां का वहां मिलेगा, आपको पता नहीं चलता आपके आजू बाजू क्या है। जैसे मिस्ट हमने बढ़ाया था तो आप उसके बीच में से निकल के चले जाओगे, वो तो क्या है, वो वाटर वेपर है, आपके कपड़ों पे नमी आ जाएगी, आपके गालों पे नमी आ जाएगी और आप उसे फील कर पाएंगे। तो इस तरह से क्या है, निम्बस क्लाउड जो रहते हैं, तो निम्बस क्लाउड को वाटर बियरिंग क्लाउड भी कहा जाता है। अभी जैसे हम देखेंगे क्यूमुलो निम्बस वगैरह जो अलग-अलग परमुटेशन कॉम्बिनेशन से बनता है, उससे ही बारिश होती है बहुत भयंकर, ठीक है। तो निम्बस क्लाउड्स आर ब्लैक और डार्क ग्रे, इनके अंदर मॉइस्चर भी बहुत ज्यादा होता है। They form at middle levels और very near to the surface of the earth, middle level और near to the surface of earth आपको देखने को मिल जाएंगे। These are extremely dense and opaque to the rays of sun. जब बारिशों के दिन में हमें ऐसा लगता है कि अभी तो दिन के 12 बज रहे हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि शाम के 6 बज गई है, वो क्यों होता है? क्योंकि ये जो निम्बस क्लाउड्स होते हैं ये क्या करते हैं, बहुत ओपेक होते हैं टू दी सनरेज, सनरेज आ ही नहीं पाती ग्राउंड पे, तो इस कारण से ये क्या करते हैं, ये सनरेज को रोकते हैं सरफेस पे आने से।
These are extremely dense and opaque to the rays of sun. Sometimes the clouds are so low that they seems to touch the ground. Nimbus clouds are shapeless masses of thick vapour. Shapeless रहते हो तो जितना उसके अंदर वेपर मिलता जाएगा वो वैसा शेप लेते जाएंगे, कभी हाथी कभी घोड़ा, जो हमने बताया ना, वो ये निम्बस क्लाउड्स ही क्या करते हैं, बनते हैं। ठीक, रेन बियरिंग क्लाउड्स होते हैं अधिकतर। तो ये जैसे देखोगे स्ट्रेटस क्लाउड इस तरह से स्ट्रेटा में होते हैं, ग्रे कलर दिख रहा है ना उसका, वही दर्शा रहा है क्या, ये भी ओपेक होते हैं। वैसे निम्बस क्लाउड्स को देखोगे तो ये भी ग्रे कलर दिख रहा है, ये भी क्या होते हैं, ओपेक होते हैं। और अब इनके हिसाब, ये मैंने आपको बता दिया, जैसे हम देखोगे कि हाई एल्टीट्यूड्स पे आपको सिरस क्लाउड्स देखने को मिल रहे हैं, निम्बस जो है तो वो मिडिल लैटिट्यूड्स में भी और लोअर लैटिट्यूड्स में भी देखने को मिलते हैं। क्यूमुलस जो है मिडिल लैटिट्यूड के क्लाउड है, स्ट्रेटस और निम्बस जो है लोअर लैटिट्यूड के क्लाउड है। ठीक है, सॉरी एल्टीट्यूड के क्लाउड है, लैटिट्यूड कह दिया मैंने शायद। ये सारी कहानी हो गई है। अब जैसे अगर हम देखें तो combination of these four basic types can give rise to following types of clouds. अब अगर आप कॉम्बिनेशन देखेंगे ना तो ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, खास करके जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के हिसाब से। जैसे आपसे पूछा जाता है हाई क्लाउड्स में कौन कौन से आएंगे। अब देखो यहां निंजा टेक्निक क्या लगाना है हमें। अब हाई क्लाउड्स की जब बात करें, आपको पता है ऊपर एलिवेशन पे, ऊपर एलिवेशन पे आपने सिरस देखा है, तो जिन क्लाउड्स में आपको जैसे क्या देखने को मिल रहा है, सिरस, स्टार्टिंग में प्रीफिक्स सिरस देखने को मिल रहा है, सिरस, सिरोस्ट्रेटस, सिरोक्यूमुलस, मतलब क्या है कि रहेंगे हाई, मतलब एलिवेशन पे ही रहेंगे बहुत ज्यादा, ठीक है, हाई एलिवेशन पे ही रहेंगे, वही 8000 से 12000 मीटर के ऊपर ही रहेंगे। अब वो अगर क्या हो जाएंगे, एक तरह से क्यूमुलस स्ट्रक्चर ले लेंगे। क्यूमुलस स्ट्रक्चर क्या मैंने आपको बताया कि वो जब रुई की तरह हो जाते हैं, ठीक है, वो इंडिविजुअल लेवल पे आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन उस हाइट पे जब वैसे क्लाउड्स देखने को मिलेंगे तो क्या हो जाएंगे, हाइट के कारण वो सीरो क्यूमुलस हो जाएंगे, ठीक है, सीरो क्यूमुलस हो जाएंगे, सीरो स्ट्रेटस हो जाएंगे अगर वो स्ट्रेटा में है इस तरह से। तो आगे समझ में कैसे परमुटेशन कॉम्बिनेशन बनेगा, आपको कैसे पहचानना है, प्रीफिक्स से पहचान जाओगे। अब जैसे जो मिडिल क्लाउड्स होते हैं ना, तो मिडिल क्लाउड्स के लिए एक वर्ड यूज किया जाता है एल्टो स्ट्रेटस, एल्टो क्यूमुलस। अब आपको पता है हाँ, क्यूमुलस क्लाउड जो है वो तो मिडिल लेवल में पाए ही जाते हैं, ठीक है, और मिडिल लेवल को दर्शाता है एल्टो, तो एल्टो क्यूमुलस। अब अगर वहीं पे स्ट्रेटा बन जाएगा तो एल्टो स्ट्रेटस हो जाएगा वो, ठीक। मिडिल लेवल पे आपको एल्टो स्ट्रेटस और एल्टो क्यूमुलस क्लाउड्स देखने को मिलेंगे। अब अगर हम बात करते हैं किस चीज की, लोअर लेवल पे लो क्लाउड्स जो रहते हैं, तो लो क्लाउड्स में क्या जाएंगे। अब लो क्लाउड्स में आपको पता है कि लो क्लाउड्स में हमने क्या देखा था, जैसे अगर हम यहां पे देखें तो लो क्लाउड्स में क्या है, निम्बस है और स्ट्रेटस है, तो ये प्रीफिक्स का काम कर जाएंगे यहां पे, ठीक है। तो यहां देखो लो क्लाउड्स में आपको क्या देखने को मिलेगा, स्ट्रेटोक्यूमुलस, स्ट्रेटो निम्बोस्ट्रेटस। तो निम्बोस्ट्रेटस इस तरह से क्या है, अगर निम्बो क्लाउड जो है, ठीक है, निम्बो निम्बो क्लाउड जो है स्ट्रेटा में रहते हैं तो निम्बोस्ट्रेटस हो जाते हैं। और फिर वहीं पे आप जैसे देखोगे स्ट्रेटोक्यूमुलस मतलब क्या है, स्ट्रेटा में जो क्यूमुलस क्लाउड है वो नीचे आ जाते हैं, तो वो स्ट्रेटोक्यूमुलस हो जाते हैं। आगे समझ में, अभी स्ट्रेटोक्यूमुलस, स्ट्रेटस, निम्बोस्ट्रेटस, ये सारे रेन बियरिंग क्लाउड्स होते हैं, मॉइस्चर मिलता है, खूब पानी, धड़ाधड़ धड़ाधड़ बारिश होती है, ठीक। अब यहां पे एक जो एक्सटेंसिव नेटवर्क बनता है क्लाउड्स का, ठीक है, जिसके लिए क्या है, जिसके लिए एक स्पेसिफिक कैटेगरी है एक्सटेंसिव वर्टिकल डेवलपमेंट। वर्टिकल मतलब क्या है, ऐसे ऊपर एक्सटेंसिव डेवलपमेंट जो होता है जिसके अंदर बहुत ज्यादा बारिश होती है, वो होते हैं, जैसे अब क्या होता है क्यूमुलस क्लाउड्स मिल गए, ठीक है, स्ट्रेटस क्लाउड्स मिल गए, निम्बस क्लाउड्स मिल गए, तो इस कारण से क्या बनता है, इस कारण से इसे आप देखोगे तो एक तो क्यूमुलस क्लाउड्स का एक्सटेंसिव वर्टिकल डेवलपमेंट हो जाता है। मैंने बताया था ना क्यूमुलस क्लाउड्स जो रहते हैं वो क्या रहते हैं, इंडिविजुअली ऐसे अकेले घूम रहे हैं, लेकिन अब वो क्या होता है, एयर जब चलती है तो with the movement of air ये सारे क्यूमुलस क्लाउड्स मिल जाएंगे, तो इस तरह से क्या बना लेंगे, एक बहुत बड़ा एक्सटेंसिव वर्टिकल डेवलपमेंट भी हो सकता है। तो क्यूमुलस क्लाउड्स जो है वो एक्सटेंसिव वर्टिकल डेवलपमेंट की कैटेगरी में आ जाते हैं। और उसी के साथ साथ ये जो शब्द है जो आप पहले पढ़ के आ चुके हो, थोड़ा सा ध्यान करो, करण अर्जुन वाली फीलिंग आएगी आपको भी कि हाँ पहले पढ़ा है क्या, क्यूमुलस, क्यूमुलोनिम्बस। अब ये क्यूमुलोनिम्बस कौन से क्लाउड्स होते हैं, तो निम्बस मतलब लोअर लेवल में जो डार्क ग्रे जिनके अंदर मॉइस्चर ज्यादा है वो निम्बस क्लाउड्स, और यही जब ऊपर तक स्ट्रेच्ड अप रहते हैं तो इन्हें क्यूमुलोनिम्बस कहा जाता है। वर्टिकल डेवलपमेंट होता है, एक्सटेंसिव वर्टिकल डेवलपमेंट। और कहां पढ़ा है तो आपको ध्यान आएगा साइक्लोन जब हमने पढ़ा था, बताया था वहां पे कि साइक्लोन के कारण क्या है, इस तरह से क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड जो है वो डेवलप होते हैं, एक्सटेंसिवली डेवलप होते हैं, बहुत घनघोर बारिश करवाते हैं ये। तो ये थी पूरी कहानी क्लाउड्स की। I hope you enjoyed it. एक बार रिकॉल जरूर करना है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है किस पर्सपेक्टिव से कि अगर आपको ऑब्जेक्टिव्स बनते हैं यहाँ पे तो ऑब्जेक्टिव्स यहाँ से आप गलत नहीं करके आओगे। पॉसिबिलिटी है, बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं, कहीं ना कहीं क्लाउड से कुछ ना कुछ क्वेश्चन आता ही आता है। क्लियर है? So this was all about the story of clouds, types of clouds हमने आपको बताया। I hope you enjoyed it, सारी चीजें समझ में आई है। Magnet Brains पर इसी तरह से किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.